Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी inning. First of all wishing you a very happy Independence Day. 15 अगस्त, यू नो मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। अ, आज से तिरपन साल पहले 15 अगस्त को एक और बहुत बहुत बड़ी चीज हुई थी। जानते हैं क्या? हम्म? चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। पंद्रह अगस्त को आज से तिरपन साल पहले 1971 में प्रेसिडेंट Nixon ने गोल्ड स्टैंडर्ड को अबॉलिश कर दिया था। अब कई लोग जो पहली बार मुझे सुन रहे हैं या जिन्होंने आज तक ये कॉन्सेप्ट नहीं सुना था, तो अ, 1971 तक यू नो दुनिया के अंदर जब भी करेंसी प्रिंट होती थी, मतलब कोई भी करेंसी, फ्रेश करेंसी कोई गवर्नमेंट जब छापती थी या सप्लाई में लेके आती थी, तो उतनी ही करेंसी, उतनी ही फ्रेश करेंसी छाप सकते थे आप, सप्लाई में ला सकते थे जितना आपके पास बैकिंग में गोल्ड है। ठीक है? अब ये 1971 तक होता था। तो इससे क्या होता था कि सपोज अब आपके ऊपर मैं एक जिम्मेदारी डाल दूं कि उतनी ही करेंसी प्रिंट करोगे जितना आपके पास गोल्ड है, तो अब आपके ऊपर मैंने जो जिम्मेदारी डाल दी, लिमिटेशन डाल दी, तो आप लिमिट में तो मनी को प्रिंट कर पाओगे ना भाई। अब आपके पास गोल्ड ही नहीं है, राइट? तो आप मनी प्रिंट नहीं कर पाओगे। या तो गोल्ड ढूंढ के लाओ, या गोल्ड खरीद के लाओ, या गोल्ड को खदानों में ढूंढो, मेहनत करो, जमीन खोदो। जब आप मेहनत कर, करोगे, गोल्ड ढूंढ के लाओगे, आपके पास गोल्ड ज्यादा इकट्ठा हो गया, तो ठीक है जी, अब उतनी करेंसी आप प्रिंट कर सकते हो। या फिर आप अपना एक्सपोर्ट बढ़ाओ, दुनिया को माल बना के बेचो और दुनिया से जो है वो आप यू नो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाओ और उसके पैसों के कमाने के बाद आप गोल्ड खरीद लो। और मतलब मेहनत का काम था, मतलब एक लिमिटेशन थी। लेकिन 1971 में प्रेसिडेंट Nixon ने बोला कि वियतनाम की लड़ाई लड़ रहा था अमेरिका काफी सालों से, उसने बोला यार हम वियतनाम को तो हरा नहीं पा रहे, और अगर अमेरिका के वर्चस्व को बढ़ाना है ग्लोबली पूरी दुनिया में, अगर अमेरिका को एक्सपेंड करना है, अमेरिका के पावर गेम को बढ़ाना है, तो हमें तो यार गोल्ड स्टैंडर्ड हमें अलाउ ही नहीं कर रहा वो पावर गेम बढ़ाने की। तो बहुत ही खतरनाक डिसीजन 15 अगस्त को लिया गया, जिसके अंदर आज से तिरपन साल पहले अमेरिका ने कि भाई अगर दुनिया को अपनी अपनी स्लेवरी की तरफ लेके जाना है, डॉलर का अगर गुलाम बनाना है, उसको मैं आगे बताऊंगा कि किस तरीके से डॉलर हम सबकी लाइफ को इम्पैक्ट करता है। तो उसने कहा कि अगर दुनिया को डॉलर डॉलर के आगे अगर दुनिया को घुटने टेकने हैं तो उसे गोल्ड स्टैंडर्ड को छोड़ना पड़ेगा। और 1971 में उसने गोल्ड स्टैंडर्ड को अबॉलिश कर दिया और पूरी दुनिया ने चूं तक नहीं करी। पूरी दुनिया खुशी खुशी खुशी, किसी ने रिवोल्ट नहीं किया, वाह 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 क्या डिसीजन लिया है। क्योंकि अमेरिका के ग्रीन सिग्नल के बाद पूरी दुनिया को ये लाइसेंस मिल गया कि वो भी जितनी मर्जी चाहे करेंसी प्रिंट कर सकते हैं।
जब बॉस ने बोल दिया कि वो कर रहा है तो बाकी जो जूनियर्स हैं, जो छोटे-छोटे देश हैं, उन्होंने बोला ठीक है भाई हम भी ऐसी करेंगे, तो तालियाँ बजने लगी। और पॉलिटिशियंस को चाहिए क्या? अरे पॉलिटिशियंस को यही तो चाहिए था कि जितना चाहे उतना पैसा प्रिंट कर सके, किसी से परमिशन लेने की जरूरत ना हो। गोल्ड एक तरीके की उनके लिए एक लिमिटेशन थी, एक बॉर्डर था, उस बॉर्डर को पार नहीं कर सकते थे। समझ में आई बात? तो ये न, ये 15 अगस्त को आज से तिरपन साल पहले हुआ था। मतलब हालत ये है कि आप ये देखो 1971 में अगर आपने एक डॉलर की कोई चीज खरीदते थे तो आज आपको 31.77 डॉलर खरीद खर्च करने पड़ते हैं सेम चीज खरीदने के लिए। तो ये इन्फ्लेशन कैलकुलेटर है। मतलब 1971 में I purchased an item for dollar one, एक डॉलर की एक आइटम अगर ली थी तो आज आपको इकतीस पॉइंट सतहत्तर डॉलर खर्च करने पड़ते हैं 2024 में। जब से ये फैसला लिया गया है तो उसका पूरी दुनिया पे क्या इम्पैक्ट हुआ है, यूएस में क्या इम्पैक्ट हुआ है। इस वेबसाइट का नाम, नाम है WTF happened in 1971। तो ये ये बताती है कि देखो जब से ये फैसला लिया गया था नाइन तो आ, तो तब से फ़र्क क्या पड़ा। जैसे अमेरिका के अंदर पहले ना सिर्फ दो से दो, दो साल के करीब लगते थे एक घर के लिए पैसा इकट्ठा करने में। आज की डेट में सात साल लगते हैं अगर आपको कोई घर खरीदना है, अगर आपको सात साल तक पैसे को जोड़ना पड़ता है, ठीक है, टू बाय अ हाउस, ठीक है। अ, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे ना, इस, इस वेबसाइट को आप मार्क कर लीजिए, बहुत सारी चीज़ों को ये ट्रैक करती है कि नाइनटीन थर्टीन से 2015 तक इन्फ्लेशन दिखाती है। तो 1971 में जब से प्रेसिडेंट Nixon ने डिसीजन लिया तो तब से इन्फ्लेशन का क्या सीन है। अ, फिर आपके यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें दिखाती है कि पहले यू नो घर में एक आदमी काम करता था तो काम चल जाता था, लेकिन अब दो लोग को काम करना पड़ता है। उसमें कितनी 1971 से कितना चेंज आया, तो ये देख सकते हो आपके 66% both spouses are working to and to meet their ends, है ना। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे ये वेबसाइट को आप ज़रूर देखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वेबसाइट है और ये सब रियल टाइम में डेटा को ट्रैक कर रही है कि 1971 से जब से ये फैसला लिया है तब से आ, क्या हुआ है अमेरिका के अंदर। और, और यही नहीं, अगर आप ये देखो कि मेरी और आपकी ज़िंदगी पे भी इसका प्रभाव पड़ता है। देखिए जब अमेरिका क्या करता है, दो सिनेरियो मैंने पकड़े हैं। जब अमेरिका डॉलर सप्लाई को मार्केट में बढ़ाता है, मतलब जब वो अ, अमेरिका क्या करता है कि जब अ, रेट को डॉलर रेट कट्स करता है तो वो अमेरिका डॉलर की सप्लाई को मार्केट में बढ़ाता है। तो उससे होता है क्या कि आईएनआर जो है वो स्ट्रांग हो जाता है। जब आईएनआर स्ट्रांग हो जाता है तो यूएस को ज़्यादा डॉलर स्पेंड करने पड़ते हैं इंपोर्ट्स करने के लिए india से। तो इंडियन जब वो इंडियन प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट करता है तो वो इंडियन प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूएसए में कॉस्टली हो जाते हैं, तो वो कम्पीट नहीं कर पाते, राइट? तो आईएनआर के स्ट्रांग हो जाने से तो तो उधर एक और फिर वो क्या करता है कभी डॉलर क्या करता है वो सप्लाई को कम कर देता है, रेट हाइक कर देता है, तो आईएनआर जो है वो वीक हो जाता है। तो आईएनआर वीक होने से क्या होता है कि अमेरिका को को लेस डॉलर स्पेंड करने पड़ते हैं उसको इंडियन मार्केट से इंपोर्ट करने के लिए। तो इंडियन प्रोडक्ट्स जो है वो अमेरिका में सस्ते पड़ जाते हो जाते हैं, कॉम्पिटिटिव हो जाते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि आईएनआर को मतलब वीक होना पड़ेगा अगर उसको अपने इंपोर्ट्स को अपने एक्सपोर्ट्स को कॉम्पिटिटिव रखना है अगर india को, और india को एक्सपोर्ट करना ही पड़ता है अमेरिका को, क्योंकि नेट नेट में india हमेशा चाहेगा कि वो नेट एक्सपोर्टर रहे, क्योंकि भैया ट्रेड डेफिशिट ना हो जाए, क्योंकि वहाँ से डॉलर कमाए जाते हैं और डॉलर कमाना हर देश की ज़रूरत है, क्योंकि डॉलर जो है वो एक रिजर्व करेंसी है, उसके अंदर पूरी दुनिया में ट्रेड होता है, तो आपको डॉलर चाहिए होता है। तो इंडियन मार्केट के विदाउट एनी रीजन अगर india को कॉम्पिटिटिव होना है तो india को अपने करेंसी को वीक कर रखना पड़ता है, तो उसके लिए वो रेट कट्स करते हैं। रेट कट करते हैं तो मार्केट में मनी सप्लाई होती है, मनी सप्लाई होती है तो इन्फ्लेशन बढ़ता है। तो मतलब अगर मुझे अपने एक्सपोर्ट्स को कॉम्पिटिटिव रखना है तो मेरे को आईएनआर को मजबूरी में वीक रखना पड़ता है और मेरे को मजबूरी में मनी सप्लाई करनी पड़ सकती है और मेरे को मजब और मेरे को वो मनी सप्लाई जब मैं इंक्रीज करता हूँ अपनी इकोनॉमी में तो वो इन्फ्लेशन मैं झेलता हूँ अपनी इकोनॉमी में। मतलब इससे क्या है कि डॉलर की वजह से चाहे आप एक्सपोर्टर हो या इंपोर्टर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी पॉकेट पे असर पड़ता है जब डॉलर की सप्लाई बढ़ाई जाती है, डॉलर की सप्लाई कम करी जाती है। मतलब सोचो कि अमेरिका के अंदर जब फेड कोई डिसीजन लेता है तो आप चाहे अखबार पढ़ो या चाहे अखबार मत पढ़ो, चाहे इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ो, चाहे इकोनॉमिक टाइम्स नहीं पढ़ो, चाहे आप खेती-बाड़ी करो, आपकी पॉकेट पे उसका असर पड़ता है डॉलर का। तो अब मुझे बताइए कि क्या डॉलर की जो डिपेंडेंस है हमारी, राइट, तो डॉलर के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंस है वो जग जाहिर है। डॉलर के ऊपर हम टोटल जो है वो डिपेंडेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं है, राइट। तो ये मैं आपको बताना चाह रहा था और यही कारण है कि आज की डेट में ये बहुत ज़रूरी है, चाहे वो चाइना, रशिया ये सब तो जग ही गए हैं, राइट, लेकिन बाकी भी जो कंट्रीज हैं, चाहे ब्रिक्स फॉर्म हुआ है, वो इसीलिए फॉर्म हुआ है कि यूएस डॉलर के ऊपर से डिपेंडेंस को कम किया जाए, राइट। तो ट्रू सेंस में अगर हम इंडिपेंडेंस डे की बात जब करते हैं तो हमें एक ग्लोबल सिनेरियो के अंदर भी अपने आप को डॉलर के से इंडिपेंडेंट होना चाहिए और एक ऐसे ऑल्टरनेटिव्स की तलाश करनी चाहिए जिससे हम इंडिपेंडेंट हों, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है हम, हम लोग हमारे लिए ये बात को समझना, ठीक है। तो आगे चलते हैं, कुछ और न्यूज़ को कवर करते हैं, जैसे कि हम बात करते हैं कि यूएस के अंदर यूएस के अंदर जो इंस्टीट्यूशंस हैं गोल्डमैन सैक और मॉर्गन स्टैनले। गोल्डमैन सैक क्या है? गोल्डमैन सैक आप ये समझ लो कि यू यूएस के अंदर दूसरा सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट बैंक है इनफैक्ट दुनिया का इन सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट बैंक है बाय रेवेन्यू। मतलब इसके छियालीस हज़ार तो इसके एम्प्लॉयज़ हैं। गोल्डमैन सैक और चाहे आपका मॉर्गन स्टैनले, ये दोनों ने कन्फेस किया है कि मॉर्ग के जे के गोल्डमैन सैक के पास 418 million US dollar worth of bitcoin ETF है और मॉर्गन स्टैनले के पास 188 million worth of bitcoin ETF है। मतलब इनके जो क्लाइंट्स के बिहाफ पे ये रेगुलरली इन्वेस्ट कर रहे हैं। टोटल अगर हम बात करें तो 4.7 billion US dollar worth of bitcoin ETF जो क्लाइंट्स का है वो अलग-अलग जो इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स हैं उनके पास है, जिसमें से गोल्डमैन सैक के पास 418 मिलियन और बाकी मॉर्गन स्टैनले के पास 188 मिलियन। तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है, राइट। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो साउथ कोरिया का जो सबसे बड़ा पेंशन फंड है, मतलब दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा पब्लिक पेंशन फंड है, उसने माइक्रो स्ट्रेटजी के अंदर 34 million US dollar worth of उसके माइक्रो स्ट्रेटजी के शेयर्स खरीदे हैं। बहुत बड़ी बात है, सोचिए कि पेंशन फंड, पेंशन फंड बहुत ही सिक्योर, बहुत ही कंजर्वेटिव फंड्स होते हैं, वो इधर-उधर कोई रिस्क नहीं लेते। वो सबसे बड़ा फंड होके 34 million US dollar worth of micro strategy का शेयर खरीदना, माइक्रो स्ट्रेटजी का शेयर खरीदना is as good as buying bitcoin. तो bitcoin पता है माइक्रो स्ट्रेटजी किस चीज में डील करता है, तो उसके अंदर एनपीएस पेंशन फंड जो है वो भरोसा जता रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा वो न्यूज़ है। उसके बाद हम देखते हैं कि जो दुनिया में सबसे बड़े जो फंड होते थे, जैसे वो ग्रे स्केल होता था, crypto फंड या ब्लॉक, या आप इसको जब कहते थे कि सबसे बड़ा एसेट अंडर मैनेजमेंट crypto का अगर किसी के पास था तो ग्रे स्केल के पास था, उसको ओवरटेक कर दिया है ब्लैक रॉक ने। अब ब्लैक रॉक के पास बाईस बाईस billion US dollar worth of fund है और पहले वो ग्रे स्केल के पास होता था। ग्रे स्केल के पास 20 billion US dollar worth of fund है, एसेट अंडर मैनेजमेंट है, और, और ब्लैक रॉक के पास bitcoin और इथेरियम मिला के 22 billion US dollar worth of asset under management है crypto का। आप ये देख सकते हो 1950 फंड्स, मतलब 1950 फंड्स हैव रिपोर्टेड कि उनके पास bitcoin etf होल्डिंग है। 701 तो इसी क्वार्टर में आए हैं, लास्ट क्वार्टर में। तो टोटल यूएस के अंदर 2000 फंड्स हैं जिनके पास bitcoin etf का एक्सपोजर है, राइट। तो ये है। अच्छा, दुनिया में एक और चीज़ है कि दुनिया में जो 2.2% ऑफ bitcoin की जो सप्लाई है, मतलब चार लाख इकहत्तर हजार बीटीसी वो गवर्नमेंट्स के पास है, मतलब 32.7 बिलियन यूएस डॉलर। सबसे ज्यादा जो है वो यूनाइटेड स्टेट के पास है, दो लाख तेरह हजार bitcoin, फिर चाइना के पास एक लाख नब्बे हजार bitcoin है, और आप देख सकते हो जर्मनी के पास जीरो हो चुके हैं। तो उसके बाद यूक्रेन के पास भी बहुत हैं, एल सल्वाडोर के पास है, और यूके के पास भी इकसठ हज़ार bitcoin है, राइट। मैराथन डिजिटल ने bitcoin में इन्वेस्ट किया है 249 मिलियन यूएस डॉलर उसने bitcoin में इन्वेस्ट किया है। टोटल उसके पच्चीस हज़ार bitcoin हो चुके हैं। हर कंपनी अब bitcoin की तरफ जा रही है। इन्फ्लेशन जो है वो डाउन आई है यूएस के अंदर 2.9%। तो माना ही जा रहा है कि अब ये रेट कट्स जो है they are just around the corner. Rate cuts होंगे तो मैंने आपको बताया कि उसका हमारे ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, वो मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। <coughs> तो उसके बाद हम देखते हैं कि वॉरेन बफे क्या कर रहे हैं कि वॉरेन बफे को लगता है कि कुछ ना कुछ मार्केट के अंदर, stock market के अंदर खतरा है, तो वो two two seventy seven billion US dollar cash में आ गए, तो स्टॉक्स को वो ऐसे सेल कर रहे हैं। कहीं ना कहीं उन्होंने एप्पल को भी सेल किया, तो माना ही जा रहा है कि something US market might enter into recession, जिसको लेके बफे इज गेटिंग वरिड। और uh, ऐसा लग रहा है कि बफे ने कैश में इतना कन्वर्ट कर लिया अपना stock बेच के कि ये एक माना जा रहा है कि बफे is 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 predicting that something worse is about to come in the US markets. VanEck जो है उसने प्रेडिक्ट किया कि bitcoin could be three lakh twenty five thousand US dollar. और उसके बाद एक और जो पेंश एक और पेंशन फंड है नॉर्वे, नॉर्वेन का जो वेल्थ फंड है, नॉर्वे गवर्नमेंट का 1.7 ट्रिलियन का नॉर्वेन फंड है, उसने भी अपनी जो bitcoin एक्सपोजर है वो बढ़ा दिया है 1507 बीटीसी से 2446 बीटीसी, तो इनडायरेक्ट एक्सपोजर बढ़ाया है। तो उसने जो कंपनीज इसमें इन्वेस्ट करती हैं bitcoin के अंदर, तो इसने इसने माइक्रो स्ट्रेटजी, मैराथन, कॉइनबेस और ब्लॉक, इन कंपनीज के अंदर जो है इन्वेस्टमेंट बढ़ा दी है। तो बेसिकली ये इतना बड़ा फंड है तो उसने डायरेक्टली bitcoin को बाय ना करके उसने इनडायरेक्टली इन कंपनीज में जो bitcoin के अंदर डील करती हैं उनके अंदर उसने अपनी इन्वेस्टमेंट बढ़ा दी है। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग, और ये जाते जाते कि जब bitcoin से पहले आपका दिमाग ऐसे होता है और bitcoin के दिमाग के बाद आपका दिमाग कुछ इस तरीके का सत, ऑरेंज हो जाता है। पता नहीं अब आपको आपका कैसा हो जाता है, एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये थे यार आज के मेरे ओपिनियन और आपके मेरे थॉट्स। वाह, wishing you a very happy Independence Day. पर ट्रू सेंस में अगर आज आपने वीडियो की स्टार्टिंग देखी होगी तो आज एक क्वेश्चन जरूर बनता है, राइट, कि अमेरिका अपने एसी कमरों में बैठ के जब कोई डिसीजन लेता है तो मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हूं या ना हूं, चाहे मैं कुछ भी काम कर रहा हूं india के अंदर, मेरे घर पे, मेरी पॉकेट में, मेरे वॉलेट पे उसका फर्क पड़ता है, राइट। तो समय आ गया है इस बात को सोचने का कि ट्रू सेंस में हमें डॉलर की जो की जो ये डोमिनेंस है पूरी दुनिया में, मेरी और आपकी लाइफ पे डोमिनेंस है, मेरी और आपकी लाइफ में आईएनआर की डोमिनेंस वो समझ में आता है, ठीक है ना, बट मेरी और लाइफ मेरी और आपकी लाइफ में एक फॉरेन एंटिटी ठीक है, जिसका मेरी लाइफ में असर नहीं होना चाहिए, उसके डिसीजंस का मेरी लाइफ पे असर हो रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है, राइट। उम्मीद करता हूँ ये सवाल आपको भी थोड़ा सा आज सोचने पे मजबूर करेगा। अगर पसंद आए कंटेंट तो एक बार कमेंट करेगा, लाइक करेगा, सब्सक्राइब करेगा। फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक थैंक यू वेरी मच।